अगर आप एक CSC VLE हैं तो आप अपने पास एक LPG डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट भी ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज़ सिक्योरिटी डिपॉजिट करना होगा, जो कि वन टाइम फंडिंग होगी। मतलब कि आप सिर्फ एक हज़ार रुपये में LPG की मिनी ब्रांच ओपन कर सकते हैं और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा कोई डॉक्यूमेंटेशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके पास सिर्फ CSC का सर्टिफिकेट और आपका आधार कार्ड और एक फ़ोटो होना चाहिए। उसके बाद आप LPG की मिनी ब्रांच ओपन कर सकते हैं। LPG की मिनी ब्रांच मिलने के साथ साथ ही आपको काफ़ी सारे एक्सेस भी मिल जाते हैं, जैसे कि आप एक नया LPG कनेक्शन करना चाहते हैं तो वो भी आप अपने पास से ही कर सकते हैं। साथ ही आप LPG सिलेंडर को रिफ़िल भी कर सकते हैं और ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकते हैं। इन सभी सर्विसेज पर आपको कमीशन भी दिया जाता है। जो आपकी एजेंसी होगी, जिस डिस्ट्रीब्यूटर के साथ आपका टाई अप होगा, उसकी तरफ से आपको हर एक सर्विस पर कमीशन भी दिया जाएगा। कौन सी सर्विस पर आपको कितना कमीशन दिया जाएगा, इस पर मैंने एक अलग से चार्ट बनाया हुआ है। उस चार्ट को मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां से आप कमीशन चार्ट को डाउनलोड करके कमीशन को चेक कर सकते हैं। तो इन सभी सर्विसेज के साथ साथ आपको 10 LPG सिलेंडर अपने पास स्टोर करके रखने की परमिशन भी मिल जाती है। पूरी तरह से आप लीगल तरीके से अपने पास 10 LPG सिलेंडर को स्टोर करके रख सकते हैं और उनमें से 7 सिलेंडर को आप फिल करके भी, मतलब कि 100 केजी गैस तक आप अपने पास स्टोर करके रख सकते हैं। उसके बाद आप अपने पास से ही जो आपके LPG कस्टमर्स हैं उनके सिलेंडर्स को आप रिफ़िल कर पाएंगे। तो आप इन सभी सर्विसेज को अपने CSC सेंटर से ही एक्सेस कर सकते हैं, या आप अगर घर से एक्सेस करना चाहते हैं तो आप घर बैठे भी इन सभी सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं। आपको एजेंसी जाने की ज़रूरत नहीं है, सिलेंडर आपको एजेंसी खुद आपके घर तक पहुंचाएगी और हर एक सर्विस पर आपको कमीशन भी देगी। तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। अगर आप घर बैठे हज़ारों रुपए कमाना चाहते हैं बहुत कम मेहनत में, तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप LPG की मिनी ब्रांच ओपन कर सकते हैं और घर बैठे ही महीने के हज़ारों रुपए कमा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। आप LPG डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट के लिए किस तरह से ऑनलाइन registration करेंगे, क्या-क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं और किस तरीके से वहां पर कौन सा डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, किस तरीके से पेमेंट करना है, ये सभी कुछ आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइज आपको डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन कर लेना है। अपनी CSC ID और पासवर्ड डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ सर्च सर्विसेज में जाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे LPG। यहाँ पर दूसरे नंबर पे आपको ऑप्शन मिल जाता है registration of LPG distribution point, इस पर ओके करेंगे। एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर देखिए शुरू में एक ऑफर आपको देखने को मिलेगा। अभी एक ऑफर चल रहा है यहाँ पर फर्स्ट मई से लेके थर्टी फर्स्ट मई 2021 तक के लिए। यहाँ पर क्राइटेरिया देख सकते हैं। क्राइटेरिया में आपको कुछ टास्क दिया गया है जो आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद यहाँ पर रिवॉर्ड्स दिया गया है कि आपको कौन सा टास्क कंप्लीट करने पर क्या यहाँ पर रिवॉर्ड्स दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप इस ऑफर पर भी गौर कर सकते हैं। registration करने के बाद काफ़ी अच्छा यहाँ पर ये ऑफर चल रहा है। फिलहाल के लिए हम इसको यहाँ पर क्लोज कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आप सर्विसेज देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप LPG सिलेंडर बुक कर सकते हैं CSC के थ्रू।
दूसरा यहाँ पर उज्ज्वल केवाईसी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं CSC के थ्रू, और यहाँ पर आप एलपीजी डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि registration भी कर सकते हैं CSC के माध्यम से। यहाँ पर आपको सिंपली प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपकी कुछ डिटेल्स आ जाती है पहले, जैसे कि CSC आईडी, यहाँ पर टाइप में वीएलई, आपका ईमेल आईडी और ये पूरी डिटेल्स आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड करेंगे। अब यहाँ पर लास्ट वाला जो ऑप्शन है LPG distributor through CSC registration करने के लिए आप यहाँ क्लिक here इस पर ओके करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर registration पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको अपनी कुछ डिटेल्स डालनी है, जैसे कि अपना नाम डालेंगे, यहाँ पर आपकी CSC आईडी आ जाएगी, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पर ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑयल मार्केटिंग कंपनी सेलेक्ट करेंगे। आपके नज़दीक में जो भी इनमें से सबसे नज़दीक पड़ती है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सो हमारे नज़दीक में यहाँ पर है हिंदुस्तान पेट्रोलियम यानी कि एचपी, तो हम यहाँ पर एचपी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ सेलेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर नेम में आपके सामने ऑप्शन आएगा सेलेक्ट का, आप सेलेक्ट पर ओके करके यहाँ पर एजेंसी सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि जो डिस्ट्रीब्यूटर है जिसके साथ आप मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हैं उस एजेंसी को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमें तीन gas agency दिखा रहा है। यहाँ पर जो पहले वाली gas agency है गेंदा gas agency, ये हमारे सबसे नज़दीक पड़ती है, तो हम यहाँ पर इस वाली एजेंसी को सेलेक्ट करेंगे। इस registration को कंप्लीट करने से पहले आपको अपनी एजेंसी यानी कि जो आपका डिस्ट्रीब्यूटर है जिसके माध्यम से आप registration करना चाहते हैं उससे भी आपको पहले कांटेक्ट करना होगा, क्योंकि वहाँ से आपको एक एग्रीमेंट साइन करवाना होगा और एग्रीमेंट वो यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर मैं गेंदा gas agency से पहले ही बात कर चुका हूँ और वहाँ से मुझे एग्रीमेंट भी मिल चुका है, उस पर स्टैम्प और सिग्नेचर भी हो चुके हैं। आप इस फॉर्मेट को यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, sample of memorandum of understanding between CSC VLE and distributor. आप इस पर ओके करेंगे। फॉर्मेट देखिए यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद इसको ओपन करेंगे तो इसका जो फॉर्मेट है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। आप इसको चाहें तो अपने पास से भी प्रिंट करके लेके जा सकते हैं एजेंसी, या आप इसको जो है वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। आपको हर एजेंसी पे ये फॉर्म मिल जाता है। आपको इसमें ज़्यादा कुछ फिल नहीं करना है। यहाँ पर आपकी एजेंसी का नाम आएगा, एजेंसी का एड्रेस आएगा और नीचे यहाँ पर आपको अपनी कुछ डिटेल्स डालनी है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ जिस फॉर्म को मैंने पहले से ही फिल करके रखा है। यहाँ पर देखिए जो फॉर्म है टोटल चार पेज का फॉर्म है। यहाँ पर आपके एजेंसी की डिटेल्स आएगी, जैसे कि एजेंसी का नाम, एड्रेस, यहाँ पर आपका एड्रेस आएगा, यहाँ पर ब्लॉक डाल सकते हैं, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट और स्टेट डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर डेट डालेंगे जिस डेट में आप इस फॉर्म को अपलोड करेंगे यानी कि registration करेंगे। उसके बाद आपको सिर्फ लास्ट वाला पेज फिल करना है, यहाँ लास्ट में आएंगे और यहाँ पर आपको डालना है अपना नाम, उसके बाद CSC आईडी डालेंगे, यहाँ पर मोबाइल नंबर और यहाँ पर एड्रेस डालेंगे और यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है। सिग्नेचर आपको चारों पेज के ऊपर करना है, जैसा कि आप यहाँ इन चारों पेज पर देख सकते हैं। इसी तरह से आपको राइट साइड में नीचे की तरफ सिग्नेचर कर लेने हैं और यहाँ पर आपकी एजेंसी का जो डिस्ट्रीब्यूटर है उसका स्टैम्प और सिग्नेचर आएगा। चारों पेज पर स्टैम्प और सिग्नेचर आपको लगवाना होगा। उसके बाद आपको इस फॉर्म को अपलोड करना है। इस फॉर्म को आप कंबाइन कर लेंगे एक पीडीएफ में चारों पेज को और उसके बाद अपलोड करेंगे। अब यहाँ पर इस फॉर्म को लेकर एक कन्फ्यूज़न ये रहता है कि आपको क्या इस फॉर्म को सिंपल इसी तरह से प्रिंट करना है या फिर किसी स्टैम्प पेपर पर प्रिंट करवाना है। तो इसके लिए मैंने अब डायरेक्ट अपने डिस्ट्रीब्यूटर यानी कि एजेंसी बात की, तो एजेंसी वालों ने मुझे बताया कि इसको आपको स्टैम्प पेपर पर प्रिंट करवाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको नॉर्मल पेपर यानी कि इस तरह से प्लेन पेपर पर प्रिंट करवा के फिल करके वेरीफाई करके अपलोड कर सकते हैं। और बाकी अगर आप स्टैम्प पेपर पर प्रिंट करके इसको वेरीफाई करके अपलोड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको स्टैम्प पेपर पर प्रिंट करके वेरीफाई करके अपलोड करना चाहते हैं या फिर नॉर्मल पेपर पर प्रिंट करके अपलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम इसी को अपलोड करेंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं आगे का प्रोसेस, आगे का आपको प्रोसेस कैसे कंप्लीट करना है। तो इसके लिए आप वापस आएंगे इसी वाले पेज पर। यहाँ डाउनलोड डॉक्यूमेंट्स में आपको और भी डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि एलपीजी की गाइडलाइन आप यहाँ पर पीडीएफ फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं और आप डाउनलोड करने के बाद उसको पढ़ के समझ सकते हैं कि एलपीजी की क्या-क्या गाइडलाइंस होती है। तो अगर आप CSC के माध्यम से एलपीजी का काम करना चाहते हैं, registration करना चाहते हैं, तो आपको गाइडलाइन भी पता होनी चाहिए। तो आप यहाँ एलपीजी गाइडलाइन पर ओके करेंगे और यहाँ पर ये पीडीएफ फाइल डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर ये दो पेज में आपको गाइडलाइन दी गई है, तो आप इसको पढ़ के एक बार समझ लेंगे अच्छे से। यहाँ पर कमीशन वगैरह भी लिखा गया है कि आपको क्या-क्या कमीशन मिलेगा और क्या-क्या गाइडलाइन है जिनको आपको फॉलो करना होगा। उसके बाद आप यहाँ पर प्रोसीड्यूर देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटर का क्या रहेगा और यहाँ पर CSC VLE का क्या रहेगा वो भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। यहाँ पर कुछ नोट्स लिखे हुए हैं। पहला जो नोट है इसमें लिखा हुआ है कि आप CSC के माध्यम से ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के लिए LPG gas सिलेंडरों की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हैं। दूसरा जो नोट है इसमें बताया गया है कि आपको वन थाउजेंड रुपीज़ सिक्योरिटी डिपॉजिट करना होगा, जो कि आपके CSC वॉलेट से ही कट होगा। इसके अलावा आपको कोई और पेमेंट कहीं भी नहीं करना है, सिर्फ आपको यहाँ पर वन थाउजेंड सिक्योरिटी डिपॉजिट करना है जो कि वन टाइम ही रहेगा। और यहाँ पर आपको हर एक सिलेंडर बेचने पर दस रुपये का कमीशन अलग से दिया जाएगा, जो कि डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से आपको पेड किया जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आठ सौ चालीस रुपये का सिलेंडर है तो आपको आठ सौ तीस रुपये का डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से पड़ेगा और आपको आठ सौ चालीस रुपये का ही सेल करना होगा। मतलब यह है कि जो कस्टमर को एजेंसी से रेट मिलता है सिलेंडर का, वही रेट आपके पास से मिलेगा। जो दस रुपये का कमीशन है वो आपको डिस्ट्रीब्यूटर पे करेगा। और अगला जो नोट है इसमें लिखा हुआ है कि आपको लोकल डिस्ट्रीब्यूटर के साथ साइन करना है, यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग फॉर्म जो मैंने आपको बताया है, इस फॉर्म को आपको डाउनलोड करना है और उसके बाद इसको फिल करके एग्रीमेंट करवाना है अपने डिस्ट्रीब्यूटर के साथ और उसके बाद आपको इसको अपलोड करना होगा। यहाँ पर आपको गाइडलाइन को फॉलो करने के लिए कहा गया है कि जो एलपीजी की गाइडलाइंस है उनको आपको कंप्लीट फॉलो करना है। और यहाँ पर लास्ट में बताया गया है कि आपको कोई भी अदर एक्स्ट्रा अमाउंट किसी को भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो आपका डिस्ट्रीब्यूटर ही क्यों ना हो, किसी को भी आपको वन थाउजेंड जो आपकी सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट है इसके अलावा किसी को आपको कोई अमाउंट नहीं पे करनी है। तो यहाँ पर ये नोट्स में समझाया गया है जिन जिन बातों का आपको ध्यान रखना है और किस तरीके से आपको एप्लीकेशन को सबमिट करना है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि एप्लीकेशन कैसे सबमिट करेंगे। यहाँ पर आप अपनी कंप्लीट डिटेल्स फिल कर लेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया है।
उसके बाद यहाँ अपलोड डॉक्यूमेंट में आप चूज़ फाइल इस पर ओके करेंगे और जहाँ पर भी आपने फ़ाइल को स्कैन करके रखा हुआ है, जैसे कि हमने यहाँ पर रखा है, इसको सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये फॉर्म आ जाएगा। तो यहाँ पर सारी डिटेल्स को हमने फिल कर दिया है, आप भी सारी डिटेल्स फिल करेंगे, उसके बाद इस एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने फाइनल प्रीव्यू आ जाएगा, जो भी आपने डिटेल्स फिल की है आप एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे, जैसे कि नाम, मोबाइल नंबर और अपना ईमेल आईडी वगैरह सब अच्छे से चेक करेंगे। उसके बाद पेमेंट वाले ऑप्शन पर ओके करेंगे। अब आप पेमेंट वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आपका C S C I D automatic आ जाएगा, आपको सिर्फ पासवर्ड डालना है जो आपका CSC का पासवर्ड है, और उसके बाद वैलिडेट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना वॉलेट का पिन डालेंगे और यहाँ पर पे पर ओके करेंगे। सो, हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन स्टेटस में देख सकते हैं सक्सेसफुल अमाउंट वन थाउजेंड रुपीज़ हमारा डेबिट हो चुका है वॉलेट से, और यहाँ पर डेट एंड टाइम और यहाँ पर registration नंबर भी हमें मिल चुका है। CSC ID आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो registration है वो कंप्लीट हो चुका है। registration कंप्लीट होने के बाद आपको इसका एक स्क्रीनशॉट लेना है और उसका प्रिंट निकालना है। प्रिंट निकालने के बाद आपकी जो एजेंसी है, जो डिस्ट्रीब्यूटर है, वहाँ पर जाके आप उसको जमा करवा देंगे। तो यहाँ पर आपको LPG रिफिल रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप बुकिंग कर सकते हैं LPG आईडी के थ्रू, मोबाइल नंबर के थ्रू, कंज्यूमर नंबर के थ्रू। आप यहाँ पर न्यू कनेक्शन भी कर सकते हैं। उज्ज्वल योजना में जो कनेक्शन होते हैं वो कनेक्शन भी आप यहीं से कर सकते हैं। और यहाँ पर LPG gas डिस्ट्रीब्यूशन में आप देख सकते हैं, जैसे कि हमने registration किया है तो यहाँ पर दिखा रहा है you have already registered with this portal. तो अभी हमारा अप्रूवल नहीं आया है, सिर्फ हमने रजिस्टर्ड किया है। यहाँ पर आप VLE रिपोर्ट में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए अंडर डेवलपमेंट अभी दिखा रहा है। तो अभी हमें यहाँ पर अप्रूवल मिलने में 24 आवर्स से लेके 48 आवर्स तक का भी टाइम लग सकता है। मैंने जो डिस्ट्रीब्यूटर से बात की थी तो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर ने यही बताया था। तो एक बार अप्रूवल मिलने के बाद आपको ये जो सर्विसेज यहाँ पर दी जा रही हैं, इन सर्विसेज का आप किस तरह से लाभ उठाएंगे और क्या-क्या आपको इनमें बेनिफिट मिलेगा, ये सब कुछ मैं आने वाली आगे की वीडियोज़ में आपको बताता रहूँगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। बाकी इस वीडियो से रिलेटेड या CSC से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो आप comment करके पूछ सकते हैं।